दो चीज़ों से बना ये स्प्रे गुलाब के पौधे की जो नई ग्रोथ होती है उसे जलने से बचाता है, उसे सूखने से भी बचाता है। क्या होता है, जब हम कटिंग प्रूनिंग करते हैं उसके बाद गुलाब की ग्रोथ जलना शुरू कर देती है, सूख जाती है। तो ये जो प्रॉब्लम है ये बहुत कॉमन प्रॉब्लम है और इस स्प्रे को करने से वो प्रॉब्लम बिल्कुल ठीक हो जाएगी। आपकी गुलाब की नई ग्रोथ बहुत ही अच्छे से ग्रो करेगी। तो ये कौन सा स्प्रे है, कैसे इसे गुलाब के पौधे पे करना है, आज हम इसी टॉपिक पे बात करने वाले हैं। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? Love for Gardening में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो ये अपडेट है मेरे रोज के पौधे की, जब मैंने कटिंग प्रूनिंग की थी उसके बाद का। लगभग आठ से नौ दिन हो गए हैं जब मैंने अपने गुलाब के पौधे की कटिंग प्रूनिंग की थी। अभी मैं उसका छोटा सा रिकैप आपको आगे वीडियो में दिखा दूंगी। तो अभी फ़िलहाल मैं आपको अपडेट दिखा रही हूँ। आप देखिए हर जो ब्रांच है रोज़ की उसमें छोटी छोटी सी न्यू ग्रोथ दिख रही होगी आपको, लाल लाल रंग की। ये देखिए ये सब नई ग्रोथ है और ये कटिंग प्रूनिंग और जो मैंने fertilizer दिया था उसके बाद का ही अपडेट है। आप लोगों में से बहुत से लोगों ने मैसेज किया था कि मैम इसका अपडेट शेयर कीजिए, तो अपडेट मैं शेयर कर रही हूँ। लेकिन एक प्रॉब्लम जो होती है वो क्या होती है कि जब ये नई ग्रोथ आती है तो धीरे धीरे ये बर्न होना शुरू कर देती है, सूख जाती है, मतलब ये अच्छे से ग्रो नहीं कर पाती और छोटी सी ही ग्रोथ जब एक दो पत्ते निकलते हैं उसके बाद ही अपने आप ही ख़त्म हो जाती है सूख के। तो इसको प्रोटेक्ट कैसे करना है ताकि ये जो छोटी सी ग्रोथ है ये खूब बढ़िया हेल्दी ब्रांच में कन्वर्ट हो, तो आज मैं आपको वो चीज़ बताने वाली हूँ। तो कुछ सावधानियां हैं और एक स्प्रे है, वो सभी को आपको फॉलो करना होगा। ये देखिए ये पुराना वीडियो है जब मैंने इसकी कटिंग प्रूनिंग की थी, उसके बाद फिर मैंने इसको कुछ देर के लिए धूप में छोड़ दिया था। वो सारा प्रोसेस अगर आप फॉलो करेंगे तो हंड्रेड परसेंट आपके रोज़ के पौधे में ग्रोथ आनी ही आनी है। और उसके बाद कुछ fertilizer भी मैंने दिए थे, ये देखिए मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ। इन fertilizer की वजह से plant की जो न्यू ग्रोथ है वो काफ़ी तेज़ी से आई है। देखिए कटिंग प्रूनिंग का जो प्रोसेस होता है उससे plant को एक मैसेज जाता है कि अब उसे अपनी नई ग्रोथ निकालनी है, और उसके बाद जो fertilizer हम देते हैं उससे नई ग्रोथ बहुत फास्ट निकलती है, बहुत हेल्दी निकलती है। तो इसलिए जो केयर और जो मैंने स्टेप बाय स्टेप आपको पूरे तरीके बताए हैं उसको फॉलो करिएगा। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखी है तो आप जाके देख सकते हैं। और मुझे लगता है आठ से नौ दिन हुए हैं मैंने इस वीडियो को जब अपलोड किया है, उसके बाद का मैंने अब आपको अपडेट दिखाया है। अब ये प्रेजेंट टाइम का वीडियो है, हमें इस समय क्या काम करने हैं और सावधानियां। तो कटिंग प्रूनिंग के बाद मैंने अपने पौधे को जहाँ धूप थी वहीं रखा था। इस समय मेरे पौधे फुल सनलाइट में हैं, दिन भर की धूप मेरे पौधों को मिल रही है। ऐसा नहीं कि कटिंग प्रूनिंग के बाद मैंने उसे छांव में रख दिया था।
और इसकी मिट्टी देखिए आप, मिट्टी में हल्की सी नमी है, तो ऐसी मिट्टी रखनी है जब plant में न्यू ग्रोथ आ रही हो उस समय बिल्कुल सूखी मिट्टी नहीं रहनी चाहिए, हल्की सी नमी होनी चाहिए। ज़्यादा पानी रखेंगे तो ऊपर काई जम जाएगी, मिट्टी की जो, मिट्टी में जो जड़ें हैं उसमें फंगस लग सकता है। तो इसीलिए बहुत हिसाब से आपको ध्यान रखना होगा। इस समय आप देख रहे हैं ना जो मिट्टी, ये भुरभुरी तो है, हाथ से छूने पे मिट्टी चिपक नहीं रही है हाथ में, लेकिन हल्की सी नमी मिट्टी के अंदर ऑलरेडी है। तो मिट्टी इस तरीके से रखनी होगी आपको। अब मैं आपको वो स्प्रे बता रही हूँ, जैसे ही आपको लगे कि plant में न्यू ग्रोथ आने लग गई है, आपको तुरंत ही ये स्प्रे को plant पे स्प्रे करते रहना होगा। इसके लिए मैंने सबसे पहले कमांडो इंसेक्टिसाइड लिया है। तो कमांडो इंसेक्टिसाइड बहुत ही अच्छा इंसेक्टिसाइड है, हमारे यहाँ लोकल नर्सरी पे बहुत इजीली मिल जाता है। अगर आपके यहाँ नहीं मिलता है तो आप कोई और इंसेक्टिसाइड भी यूज़ कर सकते हैं। पचास रुपए की एक बॉटल आती है और काफ़ी अच्छा टाइम तक चलती है, क्योंकि इनकी कुछ ही बूंद लेनी होती है। तो मैंने यहाँ पे दो लीटर पानी लिया है और दो लीटर पानी में मैंने दस बूंद यहाँ पे इंसेक्टिसाइड लिया है। इसके साथ अभी हम एक चीज़ और इसमें डालेंगे। तो सबसे पहले तो मैंने इसमें इंसेक्टिसाइड डाल दिया है। इससे क्या होगा, जो पौधे की नई ग्रोथ है उसको प्रोटेक्शन मिलेगी। और भी बहुत सारे फायदे हैं, वो मैं अभी आगे बताऊंगी कौन-कौन से इंसेक्ट से प्रोटेक्शन मिलती है। दूसरे नंबर पे जो मैंने यहाँ पे डाला है ये है साफ फंगिसाइड। तो देखिए फंगिसाइड मिट्टी में भी डालना होता है और plant पे स्प्रे भी करना होता है। तो मिट्टी में अगर आप फंगिसाइड डाल रहे हैं तो आप महीने में दो बार डाल सकते हैं, जैसे पंद्रह दिन में एक बार। लेकिन स्प्रे आप उसको लगभग एक हफ्ते में एक बार कर सकते हैं, क्योंकि स्प्रे आपकी मिट्टी में तो जा नहीं रहा है, वो तो plant के ऊपर ही कर रहे हैं आप, तो वो नुकसान भी नहीं करेगा और रिजल्ट भी बहुत अच्छा देगा। तो इन दोनों को पहले अच्छे से मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद हमें स्प्रे करना है। अब एक बहुत विशेष जानकारी है कि स्प्रे हमें करना कब है। अगर आपने तेज धूप में स्प्रे किया तो आपकी जो नई ग्रोथ है वो बर्न हो जाएगी, जल जाएगी। अगर आपने शाम को स्प्रे किया तो इस स्प्रे का कोई रिजल्ट आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि और इंसेक्ट और क्या कहते हैं जो पेस्ट होते हैं वो इस पे अट्रैक्ट होंगे। तो हमें ये स्प्रे सुबह करना है, सुबह छः बजे, साढ़े छः बजे तक या सात बजे तक आप इस स्प्रे को कर दीजिए। मतलब कि तेज धूप हमारे पौधों पे नहीं पड़नी चाहिए, उसके पहले ही ये स्प्रे हमारे पौधों पे हमें कर देना है। अब इसके बाद देखिए टाइमिंग मैंने बता दी है, क्वांटिटी भी मैंने बता दी है, इसे कितने दिन पे करना है। तो इस स्प्रे को आप, ये स्प्रे हमें हफ्ते में एक बार करना है। देखिए शुरुआती जो समय है इसमें आप हफ्ते में दो बार कर सकते हैं, लेकिन जैसे जैसे ये ग्रोथ थोड़ी बड़ी होगी फिर आप हफ्ते में एक बार करेंगे, फिर दस दिन में एक बार करेंगे।
और 10 दिन में एक बार तो आपको करना ही करना है, चाहे ग्रोथ plant में छोटी है, बड़ी है या फूल आ रहे हैं। बस ये कि जब फूल रहते हैं तब फूल के ऊपर, कली के ऊपर इसका स्प्रे ना करें, नहीं तो पानी अगर टिक गया उनके ऊपर ना तो वो पत्ते उसके गलना शुरू कर देते हैं, तो वो फूल मतलब ज़्यादा दिन तक हमारे पौधे पे टिकता नहीं है। या फिर अगर वो कली पे हमने स्प्रे कर दिया तो अगर वो कली खिल गई है, मतलब अगर बंद है तो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर खिल गई एक आध जैसे पत्ते उसके निकल जाते हैं तो अगर आपने किया तो भी वो कली गल सकती है, सड़ सकती है। तो इसलिए इस स्प्रे को आपको सिर्फ पत्तों पे, स्टेम पे करना है, फूल के ऊपर नहीं करना है। देखिए इस स्प्रे से दो फायदे हैं। एक तो जो इंसेक्ट होते हैं, सबसे ज़्यादा इस समय जो प्रॉब्लम करते हैं ना, वो स्पाइडर माइट्स होती हैं। ये सफ़ेद रंग की स्पाइडर होती हैं, ट्रांसपेरेंट मतलब एकदम, और क्या होता है ना कि एकदम जाला बना देती हैं, और जो नई ग्रोथ होती है ना, ये उसी के ऊपर ज़्यादा अटैक करती हैं और हमारी नई ग्रोथ सूखना शुरू कर देती है। इस तरीके से छोटे-छोटे और भी बहुत सारे इंसेक्ट होते हैं, वाइट फ्लाइज होती हैं, ये भी हमारे जो गुलाब की नई ग्रोथ है उसे पनपने नहीं देती हैं। तो इसलिए इस समय बहुत ज़रूरी है, जैसे ही आपके पौधे पे नई ग्रोथ आने लगे आप तुरंत इस स्प्रे का इस्तेमाल करने लगें अपने गुलाब के पौधे पे। सुबह के समय ही करना है, बाकी चीज़ें मैंने बता दी हैं। मिट्टी में हल्की सी नमी रहनी चाहिए। ये देखिए मेरे winter के Plants हैं जो मैं अभी कुछ दिन पहले ही खरीद के लेके आई थी, और इससे रिलेटेड वीडियो भी मैंने आप लोगों के साथ शेयर की थी कि मैंने कौन-कौन से plant लिए हैं और एक plant मेरा कितने का पड़ा है। winter में जितने भी Plants आप ला सकते हैं इस समय जो नर्सरी में अवेलेबल है वो सब मैं ले आई हूँ, और इन सब की डिटेल वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो धीरे-धीरे मैं एक-एक करके वीडियो अपलोड करती रहूँगी। मैंने यहाँ पे बहुत सारे Plants लिए हैं, टमाटर के plant है मेरे पास, शिमला मिर्च के plant लिए हैं मैंने, एक मिर्च का लिया है मैंने, गेंदे लिए हैं, यहाँ पे पिटूनिया लिया है। ऐसे कर करके बहुत सारे Plants हैं जो मैंने इस समय खरीदे हैं। winter की शॉपिंग शुरू कर दी है। कुछ पॉट भी लिए हैं मैंने, जैसे मैंने 12 इंच के पॉट लिए हैं, 14 इंच के पॉट लिए हैं, और उनको भी मैंने लगभग अभी कुछ दिन पहले ही खरीदा है और इन सब की रिपोर्टिंग भी कर दी है मैंने। तो उस वीडियो में मैंने ये भी बताया है कि एक plant मुझे कितने का पड़ा है। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि सर्दियों में आप कौन से पौधे लगा सकते हैं और इन किस रेट में ये मिलते हैं, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन मैंने उस वीडियो में आप लोगों को दी है। तो आपने नहीं देखी है तो वो वीडियो भी आप जाके ज़रूर देखिएगा, उससे भी आपको काफ़ी जानकारी मिलेगी। तो गुलाब की नई ग्रोथ को कैसे प्रोटेक्ट करना है उससे संबंधित सारी जानकारी मैंने बता दी है। इसके बाद भी कोई क्वेश्चन कंफ्यूजन रहता है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। कैसा लगा मेरा आज का ये वीडियो मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।